हेलो एवरीवन, मैं हूं Jayesh Rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम पढ़ने जा रहे हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का S P और एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन S P सब्जेक्ट का, जिसका नाम है लेटर्स। जी हां दोस्तों, letters in SP are very important, they carry important marks and important weightage in your board exam, और इसीलिए सभी लेटर्स को पक्का कर लेना बहुत जरूरी है। दोस्तों इस विषय पर हमने पहले एक वीडियो बनाया है, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आई बटन में मैं जरूर उसकी लिंक डाल दूंगा। उस वीडियो में हमने लेआउट एंड स्ट्रक्चर कैसे याद रखना है, कैसे समझना है लेटर के किसी भी लेआउट को और कैसे उसे अच्छे से प्रेजेंट करना है, वो डिस्कस किया था। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम सभी लेटर्स जो QUESTION BANK के अंदर हैं वो डिस्कस करने वाले हैं, तो जरूर इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जरूर इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार इकोनॉमिक्स, ओसीएम, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अलावा ट्वेल्थ कॉमर्स, इलेवेंथ कॉमर्स के सभी अलग-अलग सब्जेक्ट्स के IMP टिप्स मिलते रहेंगे। तो दोस्तों कुल मिलाकर के हमारे QUESTION BANK के अंदर सात लेटर्स दिए गए हैं। आज के इस वीडियो में मैं सभी सेवन लेटर्स डिस्कस करूंगा, क्या स्ट्रक्चर है, कैसा लेआउट है, क्या उनके अर्थ हैं, मीनिंग क्या है और कैसे उसे प्रेजेंट करना है, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। ये पीडीएफ इस वीडियो के अंत में Telegram Channel पर भी आ जाएगा। Telegram Channel से अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो जरूर टेलीग्राम पर जाइए, सर्च कीजिए स्काई एजुकेशन ऑफिशियल और उस पर आपको ढेर सारे पीडीएफ्स, IMP नोट्स और QUESTION BANK के सॉल्यूशन मिल जाएंगे। दोस्तों बात करें लेटर्स की तो याद रखिए letters carry a good amount of weightage in your board exam. SP के पेपर्स में अगर आप लेटर कर लेते हैं ना तो आपके पांच से दस मार्क्स तो कंफर्म हो जाते हैं और इसीलिए हमारी QUESTION BANK का सॉल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कुल मिलाकर के सात important letters, most IMP letters इन्हें हम कह सकते हैं, ये हमारे QUESTION BANK में दिए हैं और उनका सॉल्यूशन आपके टेक्स्ट बुक में भी है। यहां पर मैंने आपके लिए इस पीडीएफ के माध्यम से उन सभी सात के सात लेटर्स का सॉल्यूशन जो है आपके सामने दे दिया है। दोस्तों सबसे पहला लेटर है यहां पर, write a letter to the share holder regarding issue of bonus share. सबसे पहले तो प्रश्न को समझिए दोस्तों, और याद रखिए लेटर कैसा भी हो, कितना भी डिफिकल्ट हो, कितना भी बड़ा हो, छोटा हो, कैसा भी लेटर हो, स्ट्रक्चर लेआउट अगर आपने सही बनाया तो आप सुपर हिट हो जाएंगे, मार्क्स भी एकदम जबरदस्त हो जाएंगे। याद रखिए लेआउट के अंदर मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, आपको याद रखना है टॉप लेफ्ट राइट सेंटर। जी हाँ, टॉप लेफ्ट राइट सेंटर में क्या लिखना है ये अगर आपको पता है तो आप डेफिनेटली अच्छे से लेटर्स को प्रेजेंट कर पाएंगे। जैसा कि मैंने कहा था पिछली बार भी, आज फिर से दोहरा देता हूं, टॉप साइड जो है यहां पे आप लिखेंगे एन ए सी यानी नाक। बेसिकली ये नाक क्या है तो ये है नेम ऑफ द कंपनी, A for address of the company और सी से दोस्तों सी I N number. जी हाँ दोस्तों, अगर आपने वो पिछला वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा ताकि स्ट्रक्चर आपके दिमाग में क्लियर हो जाए और ये शॉर्ट कोड के जरिए आसानी से आप याद रख सकें कि कौन सी जगह पे लेटर में क्या लिखना है। जैसा कि वापस से मैं दोहरा दूं, टॉप में हमें लिखना है नाक, एन ए सी, यानी N for name of the company. अब जैसे यहां पर यश इंडस्ट्रीज लिमिटेड लिखा है। ए से एड्रेस ऑफ द कंपनी, तो यहां पर रजिस्टर्ड ऑफिस और एक रैंडम एड्रेस दिया हुआ है। आपको कुछ भी बाहर नहीं करना है, ओन वर्ड्स में लिखिए, खुद की कंपनी का नाम लिखिए, खुद से एड्रेस लिख दीजिए, कहीं पे भी कुछ बाहर करके जाने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा सी I N number, अब आप सोचेंगे ये सी I N number क्या है, भैया कुछ भी हो, याद रखिए आपको यहां पर 21 डिजिट का एक नंबर लिखना है और ये एक आइडेंटिफिकेशन नंबर की तरह काम करता है लेटर्स के अंदर कंपनीज की तरफ से, ठीक है। तो यहां पर टॉप में हम लिखेंगे एन ए सी नाक, यानी name of the company, A for address of the company and C for C I N number. अब बात करें लेफ्ट साइड की, तो लेफ्ट साइड पे याद रखिए दोस्तों P F ref, P F ref, P F ref, यानी फोन नंबर, फैक्स नंबर और reference number. Phone number, fax number, reference number, phone number, fax number, reference number. और राइट साइड की बात करूं दोस्तों तो याद रखिए राइट साइड में शादी हो रही है, राइट साइड में शादी हो रही है, यानी wed, W E D, website, email and date, W E D, website, email and date. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये टॉप लेफ्ट राइट आप समझ पा रहे होंगे। लेफ्ट साइड के अंदर ही दोस्तों आप जो हैं हमारे जो पर्सन को आप लेटर लिख रहे हैं उनका नाम और पता भी लिख देंगे। जैसे यहां पर मिस युक्ता श्रॉफ 715 नारायण पेट लक्ष्मी रोड लिखा हुआ है। दोस्तों याद रखिए ये टॉप लेफ्ट राइट हो गया। अब आपको सेंटर में हमेशा सब्जेक्ट लिखना है। सेंटर में क्या आएगा? सब्जेक्ट, मंजे वागाचे पंजे, विषय। याद रखिए दोस्तों ये तो क्वेश्चन में ही दिया होगा। अब जैसे क्वेश्चन के अंदर हमारे मेंशन किया गया है write a letter to the shareholder regarding issue of bonus shares. जी हाँ, बोनस शेयर्स इशू करने के रिगार्डिंग ये लेटर है, तो सब्जेक्ट में भी हम वही लिखेंगे, इशू ऑफ बोनस शेयर्स या regarding issue of bonus shares लिखा तो भी चलेगा। अब दोस्तों ध्यान दीजिए कि हम पैराग्राफ्स कैसे फॉर्म कर रहे हैं। दोस्तों अगर आपकी इंग्लिश टूटी फूटी है, अगर उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है तो भी घबराने की कोई बात नहीं है। याद रखिए दो पैराग्राफ में आपको लिखना है पूरा लेटर, तीन लाइंस ईच, यानी हर पैराग्राफ में तीन लाइंस होनी चाहिए। हमेशा शुरुआत इज्जत से कीजिए, dear madam dear sir, dear madam dear sir. जी हाँ, यहाँ पर डियर मैडम सर लिखने के बाद हम इशू ऑफ बोनस शेयर्स के रिगार्डिंग हमारी जो डील हुई है फाइनल उसके बारे में इस लेटर में लिखेंगे। दोस्तों हमेशा याद रखिए एक कंपनी सेक्रेटरी के नाते आप लेटर लिख रहे हैं तो यहां पर हमेशा आप खुद से निर्णय नहीं लेंगे, आप बताएंगे कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने यह डिसाइड किया है और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में यह तय हुआ है और इसीलिए हम ये काम करने जा रहे हैं। ये कोई भी लेटर हो, हर लेटर का एक ही सिद्धांत है कि आप कंपनी सेक्रेटरी के तौर पर लेटर लिख रहे हैं तो आप खुद से कोई डिसीजन नहीं ले रहे हैं, आपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग का सारांश लेकर यहां पर लेटर में लिखा है। तो जैसे कि यहां पर दिया हुआ है, I am directed by the board of directors to inform you that in accordance with the resolution passed in extraordinary general meeting of the company held on 14th October 2019, shareholders have unanimously approved the recommendation of board of directors to issue bonus shares. यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग हुई जहां पर हमने डिस्कस किया इस बोनस शेयर के मुद्दे को और फिर सभी ने मिलकर यह तय किया कि हम बोनस शेयर इशू करेंगे। तो बेसिकली ये भी बाय हार्ट करने की जरूरत नहीं है, ओन वर्ड्स में आप लिख सकते हो ना यार कि yes there was a meeting by the board of directors where with the unanimous approval of shareholders it was decided that we will issue bonus shares. तो आप बोनस शेयर्स कैसे इशू करने वाले हो वो भी लिख दो। Bonus shares are issued in the ratio of one is to one, that is one additional, याद रखिए one additional equity share for every equity share held as on record dated 13 October 2019। तो उम्मीद करता हूं आप ये समझ पा रहे होंगे दोस्तों। तीन लाइंस ईच आपको दो पैराग्राफ्स लिखने हैं जिसमें आप प्रेजेंट करेंगे कि भैया कैसे आपने डिसाइड किया है, यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने निर्णय लिया है और आ, कैसे कितने शेयर्स आप देने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों ये डब्बा आ जाता है, ये बॉक्स के अंदर आप डिटेल्स देते हैं जो आप इशू करने वाले हैं, शेयर्स हो, डिबेंचर्स हो या बोनस शेयर्स वगैरह हो उसके बारे में। तो ये डब्बा भी बहुत ही आसान सा है, यहाँ पर आप लिखेंगे number of shares held on record date, इसके अलावा number of bonus shares issued और अलॉटेड। तो याद रखिए पहले उनके पास कितने शेयर्स हैं तो 25 शेयर्स हैं, उन्हें इशू कितने कर रहे हैं तो याद रखिए यहाँ पे वन इस टू वन बोला है तो हम 25 के 25 ही दे देंगे। दोस्तों ये रैंडम है, इसमें ज़रा भी कुछ बाय हार्ट करने जैसा नहीं है। इसके अलावा DP ID number, client ID number, ये भी रैंडमली आप अपने ओन से लिख सकते हैं, ये सिर्फ क्लाइंट का नंबर होता है रजिस्ट्रेशन का। इसके अलावा date of credit to demat account, यहाँ पे एक रैंडम डेट डाल सकते हैं। आखिर में the company has complied with the provisions of the issue of bonus shares, the bonus share issued will rank pari passu with the existing equity shares, यानी जो आपके एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स हैं वैसे ही हम इक्विटी शेयर्स आपको दे रहे हैं एज बोनस, और इसीलिए दोस्तों उनका रैंक भी जो रहेगा वो सिमिलर काइंड ही होगा। अंत में thanking you yours faithfully for Yash Industries Limited और sign by the company secretary. तो याद रखिए ये स्ट्रक्चर है, ये फॉर्मेट है, टॉप लेफ्ट राइट सेंटर याद रखिए, तीन लाइंस के दो पैराग्राफ्स आपको लिखने हैं, इतना समझ जाइए तो आप आसानी से लेटर्स लिख सकेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे और दूसरा लेटर देख लेते हैं।
दोस्तों दूसरा जो लेटर है ये है write a letter to the member for the issue of share certificate. मतलब समझ जाइए, आप लेटर खुद ही आसानी से लिख पाएंगे। शेयर सर्टिफिकेट इशू करना है, इसलिए हम अब मेंबर को लेटर लिख रहे हैं कि भैया तूने जो शेयर्स खरीदे हैं उसके बदले में अब हम तुम्हें एक शेयर सर्टिफिकेट दे रहे हैं। मतलब अगर समझ गए तो स्ट्रक्चर तो सेम ही है। याद रखिए टॉप में आएगी नाक यानी नेम ऑफ द कंपनी, जैसे यहां पर कंफर्ट मोटर्स लिमिटेड। फिर ए से एड्रेस ऑफ द कंपनी, तो यहां पर एक एड्रेस दे दिया गया, और सी से सी I N number. फक्त तुम्ही स्ट्रक्चर बरोबर लिहा म्हणजे तुम्हाला मार्क भेटतील। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने स्ट्रक्चर अच्छे से लिख दिया तो आपको मार्क्स डेफिनेटली मिलेंगे। जैसे यहाँ पर टॉप पे हमने लिख दिया है N A C, name of the company, address of the company and C I N number. Left में हम लिखेंगे P F ref, P F ref, P F ref, यानी फोन नंबर, फैक्स नंबर और रेफरेंस नंबर। और राइट साइड पे शादी हो रही है, राइट साइड पे शादी हो रही है। वेड यानी वेबसाइट, ईमेल, डेट। जी हाँ, वेड यानी वेबसाइट, ईमेल, डेट। तो ये स्ट्रक्चर याद कर लीजिए। लेफ्ट में यहां पर आपको नाम लिखना है सामने वाली पार्टी का और एड्रेस लिखना है। सेंटर में आपको लिखना है सब्जेक्ट यानी विषय। यहां पर विषय है इशू ऑफ शेयर सर्टिफिकेट। अब दोस्तों in our own words we can easily mention कि हम शेयर सर्टिफिकेट आपको इशू कर रहे हैं। वंस अगेन रिमेंबर दोस्तों कि uh, कंपनी सेक्रेटरी के तौर पर आप लेटर लिखते हैं हमेशा से। This is to inform you that as per your request application number 50, I am hereby authorised to issue you a certificate. The said share certificate will be delivered to you within 15 days from the date of this letter by registered post to your registered address as mentioned in the registrar of members. यानी आपकी रिक्वेस्ट एप्लीकेशन नंबर 50 के तहत अब हम आपको एक शेयर सर्टिफिकेट दे रहे हैं आपके शेयर्स के बदले में, और वो आपको जल्दी से जल्दी आपके एड्रेस पर मिल जाएगा। यहां पर जो डिटेल्स हैं दोस्तों, इसमें फोलियो नंबर जो रजिस्टर होता है उसमें लेजर फोलियो जैसे हम लिखते हैं अकाउंट्स में, वैसा ही फोलियो नंबर है, शेयर सर्टिफिकेट का नंबर है और डिस्टिंक्टिव शेयर्स का नंबर 301 से लेकर 400, टोटल शेयर्स हैं 100, इन 100 शेयर्स के बदले में आपको शेयर सर्टिफिकेट मिलेगा। It shall always be our endeavour to provide best of our services to you at all time. Finally thanking you, yours faithfully, for Comfort Motors Limited, Mister Anand Swami, Company Secretary. तो उम्मीद करता हूं ये दूसरा आसान सा सिंपल सा लेटर भी आप समझ पाए होंगे। दोस्तों इसी तरह के अलग-अलग लेटर हैं, जैसे यहां पर draft letter of allotment to debenture holder, यही सिमिलर लेटर मैंने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस किया है। आप जरूर आई बटन पे क्लिक कीजिएगा, ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा। इस आई बटन पे आप जब क्लिक करेंगे तो आपको यही लेटर स्ट्रक्चर के साथ समझ में आ जाएगा। यहां पर यह है 3 नंबर का लेटर हमारा, उसके बाद फोर्थ पे है letter to the debenture holder regarding payment of interest through interest warrant. यानी यहां पर हम रिक्वेस्ट लेटर भेज रहे हैं, यहां पर हम भेज रहे हैं डिबेंचर होल्डर को लेटर कि भैया जो पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट वारंट के जरिए दिया जाएगा। तो यहां पर भी 3 लाइन जो है बहुत ही सिंपल है। मैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के रिजोल्यूशन के बेसिस पे आपको ये पत्र लिख रहा हूं कि भैया आपका जो इंटरेस्ट पेमेंट है वो, अ, नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स का, वो आपको दोस्तों, अ, इंटरेस्ट वारंट के जरिए मिलेगा। The interest warrant is enclosed herewith, please detach the interest warrant along with the perforated line. तो उम्मीद करता हूं ये भी आप समझ पा रहे होंगे। दोस्तों अगर आपने स्ट्रक्चर याद कर लिया ना तो इनको आसानी से आप लिख सकते हैं ओन वर्ड्स में। पांचवें नंबर का लेटर देखें तो draft a letter to debenture holder informing him about redemption of debentures. अब ये मजेदार है, यहां पर आपको दोस्तों स्ट्रक्चर तो सेम ही रखना है, बट बताना है सामने वाली पार्टी को कि भैया रिडम्पशन हो रहा है डिबेंचर्स का। आप कैसे बताएंगे जरा ध्यान दीजिएगा। पहले तो आप उनको बताएंगे कि भैया कितने डिबेंचर्स हैं और कब दिए थे। तो this is to inform you that 1 lakh debentures, 10% non-convertible debentures issued in May 2014 are due for redemption on 12th November. कब रिडीम हो रहे हैं वो बताएंगे। According to the board resolution passed at the board meeting, debentures shall be redeemed out of debenture redemption reserve fund of the company. ये लाइन याद रख लीजिएगा, अंडरलाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी, अ, रिडम्पशन होता है डिबेंचर्स का तो वो डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व फंड यानी DRRF से ही होता है। तो please arrange to submit enclosed debenture redemption form along with the original debenture certificate to the company on or before 3rd November 2019. तो दोस्तों यहां सिर्फ हम हमारे पार्टी को रिक्वेस्ट करने वाले हैं कि भैया आपके डिबेंचर्स रिडीम होने के कगार पर हैं, आप जल्दी से फॉर्मेलिटीज कंप्लीट कर लीजिए। जैसे ही फॉर्मेलिटीज कंप्लीट हो जाएंगी the redemption amount will be credited to your bank account. अंत में फिर एक बार thanking you and yours faithfully company secretary. याद रखिए यहां पर एनक्लोजर में आप डिबेंचर रिडम्पशन फॉर्म भी दे देंगे ताकि फॉर्म भर के सामने वाली पार्टी आपको दे दे। उम्मीद करता हूं आप ये समझ पा रहे होंगे दोस्तों। स्ट्रक्चर अगर आपको याद है ना तो आपको मार्क्स मिलने ही मिलने हैं। 10 मार्क्स तो आपके पक्के हो जाएंगे S.P में अगर आप लेटर्स, ये सातों लेटर्स इस पीडीएफ में से कर लेते हैं तो। दोस्तों ये पीडीएफ आपको Skyeducationofficial Telegram Channel पर मिलने वाला है, तो जरूर इस वीडियो के अंत होने के बाद Telegram Channel पर जाइएगा और वहां पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। यहां से आप आसानी से ये QUESTION BANK के अंदर पूछे गए सभी लेटर्स को समझ सकते हैं, लिखकर इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। टॉप लेफ्ट राइट सेंटर याद रखिए और तीन तीन लाइंस के दो पैराग्राफ याद रखिए। अब यहां पर दोस्तों रिन्यूअल से रिलेटेड लेटर है जहां ड्राफ्ट अ लेटर कहा गया है रिगार्डिंग डिपॉजिट्स। जी हां दोस्तों, नंबर 6 का ये लेटर है। यहां पर कहा गया है write a letter to depositor regarding renewal of his deposit. उसकी फिक्स्ड डिपॉजिट जो है वो रिन्यू करनी है भाई, तो आप उसको बोल रहे हैं कि भाई तेरी, अ, जो फिक्स्ड डिपॉजिट है उसको रिन्यू करवा दे। सिंपल ओन वर्ड्स में, ओन लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं। स्ट्रक्चर को, लेआउट को याद रखिएगा। We hereby acknowledge the receipt of your application for renewal of deposit of rupees 1 lakh for a further period of 2 years. यानी आपने ही रिक्वेस्ट किया था और अब आपके रिन्यूअल की रिक्वेस्ट के ऊपर हमने हमारे बोर्ड मीटिंग के अंदर रिजोल्यूशन पास किया है और कुछ और साल के लिए यानी 2 साल के लिए हम आपका जो फिक्स्ड डिपॉजिट अमाउंट है 1 लाख का उसे रिन्यू कर रहे हैं, अप्रूव कर रहे हैं कंसिडर करते हुए।
Yes, and has decided to renew the deposits for further period of 2 years on the same terms and conditions. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों, अगर आप जो मेन सब्जेक्ट है वो समझ जाते हैं कि क्यों लेटर लिखा जा रहा है, तो ओन वर्ड्स में लिखना काफी आसान है और मार्क्स मिलते ही हैं, मार्क्स डिडक्ट होने का चांसेस बहुत कम है। आखिरी लेटर जो है हमारे QUESTION BANK का, उसका नाम है ड्राफ्ट अ लेटर टू डिपॉजिटर। आप डिपॉजिटर को लेटर लिख रहे हैं as a company secretary informing him about payment of interest electronically, मतलब ब्याज जो कंपनी देती है वो इलेक्ट्रॉनिकली इस बार आने वाला है। तो इलेक्ट्रॉनिकली बहुत सारे मीन्स है, एनईएफटी है, आरटीजीएस है, किसी भी एक जरिए के थ्रू आप पेमेंट करने वाले हैं, ये लेटर लिख करके बता दीजिए। तो सिंपल है, सब्जेक्ट में आप लिखेंगे payment of interest on debentures electronically through ECS और एनईएफटी, जैसे कि यहां पर लिख दिया है, और आप मेंशन करके सब चीजें बता देंगे कि आई एम इंस्ट्रक्टेड, मैं खुद नहीं कर रहा हूं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मुझे बताया है at 10% redeemable debentures of rupees 100, जो भी आप यहां पर ओन वर्ड्स में लिख सकते हैं कि भैया इतने डिबेंचर्स थे। Your company has complied with all the provisions relating to the payment of interest on debentures, details of interest payable are as follows. कितना ब्याज मिलने वाला है उसका एक डब्बा बनाइए और बता दीजिए कि भैया रजिस्ट्रेशन नंबर ये था, आपके डिबेंचर इतने थे, आपको ब्याज तो भैया इतना ही मिलने वाला है और ये ब्याज जो है ये हम क्रेडिट कर देंगे आपके अकाउंट में, वो भी electronically. Yes, interest will be paid by electronic transfer, that is by crediting the said interest to your bank account as per details provided by you to the company. उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सातों लेटर्स आप समझ पाए होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट है स्ट्रक्चर और लेआउट। अगर आप ये स्ट्रक्चर, ये लेआउट समझ जाते हैं, टॉप लेफ्ट राइट सेंटर में क्या लिखना है, तो आप आसानी से लेटर्स के अंदर S.P में मार्क्स वसूल सकते हैं और 5 से 10 मार्क्स डेफिनेटली यहां पर आते ही हैं दोस्तों। इन सातों लेटर्स को आप लिख करके प्रैक्टिस कीजिएगा, इन सातों में से लेटर्स डेफिनेटली आपके BOARD EXAM में दिखाई देने वाले हैं, तो जरूर इनकी अच्छे से तैयारी कीजिएगा। हम दोस्तों आपके लिए ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहेंगे। हम मिलेंगे दोस्तों फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.